नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है विमल सिंह, Balaji Study Adda में आप सभी का स्वागत है। बिहार शिक्षक भर्ती फेज थ्री जो कि परीक्षा रद्द हो चुकी है, उसमें PRT का जो पेपर हुआ था उसमें प्रश्न करंट अफेयर के कहां से पूछे गए थे वो हम आपको यहाँ पर दिखाएंगे, ताकि जो दोबारा एग्जाम होगा उसमें आप अच्छे से अपने आप की जो प्रिपरेशन है वो कर पाए। जैसे अगर आप देखेंगे, सबसे पहला प्रश्न आपसे पूछा गया था, यहाँ पर स्क्रीनशॉट भी मैंने एक एक लगा रखे हैं जो कि हमने एक एक प्रश्न आपको कराया भी था। तो सबसे पहले स्क्रीनशॉट में आप देखेंगे वर्तमान में कौन किस पद पर है। फरवरी 2024 तक का अपडेट कराया था। मैंने आपसे कहा था कि जो इससे पहले वैकेंसी हुई थी उसमें भी यहाँ से प्रश्न तीन पूछे गए थे, परंतु इस बार इन्होंने तीन ना पूछ करके एक क्वेश्चन पूछा था, केंद्रीय सतर्कता आयुक्त, इसके कौन जो है वो प्रमुख थे। पेपर भी मैं आपको साइड बाय साइड दिखाता चलूंगा। 67 नंबर PRT में आपसे पूछा गया था कि नए केंद्रीय सतर्कता आयुक्त कौन थे। इन्होंने बस थोड़ा सा ये कंफ्यूजन करने के लिए बना दिया, इसको शॉर्ट में लिख दिया एन के पी के बी के, जबकि यहाँ पर पूरा नाम मैंने आपको बताया था प्रवीण कुमार श्रीवास्तव। तो प्रवीण कुमार श्रीवास्तव यानी पी के श्रीवास्तव वाला आपका यहाँ पर जो है वो सही हो जाएगा। इससे आपको ये समझ में आ रहा है कि वर्तमान में कौन किस पद पर है, ये पोर्शन आप अच्छे से रट लीजिए, यहाँ से क्वेश्चन आपका आना ही आना है। इसीलिए मैंने आपको कराया भी था, फरवरी 2024 तक के अपडेट कराए थे। अभी एग्जाम आगे जब तक होगा उसको लेकर के हम एक अलग से फिर से वीडियो ले आएंगे, जो कोई बदलेंगे तो उसको अपडेटेड वाले भी अलग से करा देंगे, चाहेंगे तब तब तक आप जो पहले से बने हुए चाहे तो उनको तब तक याद रख सकते हैं। अगला देखते हैं स्क्रीनशॉट। ये क्वेश्चन हमने 500 प्रश्नों की सीरीज कराई थी अलग से, सारे जो करंट अफेयर थे क्वेश्चन हमने कहा था आपको कि हम 500 प्रश्न कवर करा रहे हैं, इसमें से ही आ जाएंगे, इसीलिए हम आपको एक एक स्क्रीनशॉट दिखा रहे हैं कि ऐसा नहीं है कि केवल हवाबाजी वाली बात हो, स्क्रीनशॉट भी दिखा रहे हैं कि हर एक एक क्वेश्चन जो हमने आपको कराया था वही सारे पूछे भी गए थे। जैसे देखेंगे 500 नंबर पर प्रश्न सबसे लास्ट वाला था, हेनले पासपोर्ट इंडेक्स 2023 में भारत कौन से नंबर पे है, तो भारत 80 नंबर पर है। और प्रश्न जो आपके में आया था जस्ट इसके नीचे आप देखेंगे 68 नंबर वाला हेनले पासपोर्ट इंडेक्स में 2023 में भारत की रैंकिंग उन्होंने पूछी थी। तो इनमें से कोई नहीं आपका आंसर यहाँ पर हो जाएगा, क्योंकि इनमें से कोई भी रैंकिंग जो है वो नहीं थी भारत। और 500 तक ही हमने क्वेश्चन कराए थे यहाँ पर, तो सबसे लास्ट क्वेश्चन था, तो इसमें तो और भूलने के चांसेस बिल्कुल भी नहीं हुए होंगे। अगले स्क्रीनशॉट की बात करते हैं तो इसी में ही प्रश्न नंबर आप देखेंगे 107 नंबर। प्रश्न क्या है आपका, हाल ही में आईआईटी मद्रास ने पहला अंतर्राष्ट्रीय परिसर का उद्घाटन किस देश में किया था? आंसर था तंजानिया। अब आपका पेपर की बात करते हैं तो यहाँ पर आप साइड में क्वेश्चन देखिए 64 नंबर कि किस भारतीय प्रौद्योगिकी संस्थान ने तंजानिया में अपना परिसर खोलने का निर्णय किया है। यही क्वेश्चन है कि आईआईटी मद्रास ने अपना पहला अंतर्राष्ट्रीय परिसर का उद्घाटन किस देश में, तंजानिया में। तो यही तंजानिया से उठा करके क्वेश्चन है कि तंजानिया में अपना पहला परिसर किसने, तो आंसर क्या हो जाएगा, आईआईटी मद्रास। तो आप देख रहे हैं as it is same same question आपको यहाँ पर देखने को मिले थे इन जो प्रश्न आपको कराए मैंने। और सारे वीडियो के नीचे टाइमिंग भी देख सकते हैं, एक महीना पहले ये वीडियो कराया था आपका।
और बात करते हैं अगले स्क्रीनशॉट की। तो अगला स्क्रीनशॉट देखेंगे ये वाला, यहाँ पर देखेंगे 115 नंबर प्रश्न क्या है, केंद्र सरकार ने चंद्रयान तीन के चंद्रमा पर सॉफ्ट लैंडिंग के उपलक्ष्य में किस तिथि को अंतर्राष्ट्रीय अंतरिक्ष दिवस मनाया था? तो ये आपका 23 अगस्त यहाँ पर हाईलाइट किया था। और यहाँ पर अगर देखेंगे आपके पेपर में 113 नंबर पर यही चीज पूछी गई थी, चंद्रयान तीन आपका चंद्रमा की सतह पर कब उतरा था, यही क्वेश्चन है। चंद्रयान तीन चंद्रमा की जो सॉफ्ट लैंडिंग है, सॉफ्ट लैंडिंग का मतलब वही उतरा था, तो उसी दिन को लेकर के राष्ट्रीय अंतरिक्ष दिवस मनाए जाने को लेकर घोषणा हुई थी तेईस अगस्त को। तो ये तेईस अगस्त यहाँ पर आप तारीख देख पाएंगे, तेईस अगस्त दो हज़ार तेईस, ये आपका आंसर हो जाएगा। तो हमने तो एक कदम आपको आगे ही बताया था कि अगर अंतर्राष्ट्रीय जो अंतरिक्ष दिवस है वो पूछ लिया जाएगा तो वो भी आप आसानी से कर ले जाए। ज़्यादा करंट अफेयर के क्वेश्चन इस बार नहीं आए थे, पिछली बार करंट अफेयर के कम से कम बारह तेरह नंबर के आए थे, पर हमने अपनी तरफ से करंट अफेयर आपको इतनी करा दी थी सफिशियंट कि हर हाल में आप जितने भी क्वेश्चन आए आप कर ले जाएं। चार सौ तेईस नंबर पर क्वेश्चन देखेंगे, वीडियो भी सभी लोग लाइक अवश्य कर दीजिएगा। कोशिश इस बार भी री एग्जाम होगा, हम पूरी रखेंगे अपनी तरफ से कि हर वो क्वेश्चन आपको करा पाएं, आने की संभावना जो है आपके पेपर में रहे। तो ये क्वेश्चन देखेंगे, 95वें ऑस्कर 2023 में बेस्ट डॉक्यूमेंट्री फिल्म का अवार्ड किस भारतीय फिल्म ने जीता है? आपके पेपर में देखेंगे तो ये प्रश्न 77 नंबर पर यहाँ आपके पेपर में ऊपर नीचे हो सकता है। तो PRT में क्वेश्चन देखिए क्या आया था, किस भारतीय फिल्म ने 2023 में ऑस्कर पुरस्कार जीता है? आंसर क्या हो जाएगा, द एलिफेंट विस्पर्स। क्वेश्चन यही है कि 95 ऑस्कर 2023 में बेस्ट डॉक्यूमेंट्री शॉर्ट फिल्म का अवार्ड किस भारतीय फिल्म ने जीता है, तो द एलिफेंट विस्पर्स। तो ये एज इट इज क्वेश्चन थे कुछ, मैंने आपको इसलिए भी दिखाए कि यहाँ पर जो हम क्वेश्चन आपको हमने कराए थे, ये क्वेश्चन आपको कहीं बाहर से नहीं पूछे गए, जो हमने आपको कराए थे सब क्वेश्चन उन्हीं में से थे। मेन आपका काम है उसको याद रखना, क्योंकि 500 क्वेश्चन बहुत ज़्यादा नहीं होते, इतना हजारों चीज़ें लाखों चीज़ें आप पढ़ लेते हैं, उसमें से दो चार चीज़ें पूछी जाती हैं। उसके अगर कंपैरिजन में देखेंगे तो एक सीरीज के तौर पर जो हमने कराई थी सारे क्वेश्चन आपको इसीलिए इसमें से हमने दिखा दिए। और दूसरी चीज़ एक ये भी है कि एक अभी एनालिसिस भी हम पेपर का आपको करके दिखा रहे हैं कि क्या-क्या चीज़ें कहाँ-कहाँ से पूछी गई हैं, और भी चीज़ें जो आई हैं उसको भी हम कराएंगे, सॉल्यूशन भी कराएंगे, ताकि री एग्जाम में थोड़ा सा आपको हेल्प मिल सके। अभी के वीडियो में इतना ही रखते हैं। वीडियो लाइक शेयर सब्सक्राइब अवश्य कीजिएगा। मिलते हैं अगले अपडेट में, तब तक के लिए सभी को नमस्कार, जय हिंद।